Ramayana का युद्ध जब समाप्ति पर था और Ravana मृत्यु के बिल्कुल करीब था, तो भगवान श्री राम से वार्तालाप में Ravana ने कहा कि तुम्हारे राज्य से बड़ा हमारा राज्य, तुम्हारी सेना से बड़ी हमारी सेना, तुम्हारे महल से सुंदर हमारी सोने की लंका और तुमसे बड़ा ज्ञानी मैं, फिर भी मैं युद्ध में हार गया क्योंकि मेरे भाई विभीषण ने मेरे साथ गद्दारी की। यहाँ ना तो कोई Ravana है और ना ही कोई आराध्य श्री राम है। लेकिन जिक्र आया है तो मैं बताना चाहूंगी कि इन किरदार में एक विभीषण तो है ही, वह हम आगे वीडियो में आपको बताएंगे। नमस्कार, मैं प्रिया सिंह, आप देखना शुरू कर चुके हैं आर्यावर्त NEWS NETWORK। इस कहानी के विभीषण अभी हाल ही में भारत सरकार के चौथे सबसे बड़े नागरिक सम्मान पद्मश्री से सम्मानित होने वाले Karnal Sajjad Ali Zaheer हैं। आखिर हम उन्हें क्यों विभीषण की संज्ञा दे रहे हैं, आइए हम आपको बताते हैं। साल उन्नीस सौ उनसठ की बात है। सज्जाद अली ज़हीर पाकिस्तानी सेना के एक सैन्य अधिकारी के रूप में शामिल हुए। तब बांग्लादेश पर भी पाकिस्तान का ही शासन था। पाकिस्तानी सेना की आर्टिलरी कोर तोपखाने में शामिल हुए ज़हीर को ट्रेनिंग के लिए पाकिस्तान के अलग-अलग हिस्सों में भेजा गया। कर्नल ज़हीर सियालकोट सेक्टर में तैनात पाकिस्तानी सेना के एक युवा अधिकारी थे और उनके पास उनके बाद मार्च 1971 में पूर्वी पाकिस्तान में क्रूरता और नरसंहार को देखते उन्होंने भारत आने का इरादा किया और इस इरादे में वो बाकायदा सफल भी हुए। वह भारत आ गए। सेना में शामिल होने के बाद Karnal Sajjad Ali Zaheer की नियुक्ति आर्टिलरी कोर तोपखाने में हुई थी। उस वक्त पूर्वी पाकिस्तान, जो अब बांग्लादेश है, में पाकिस्तानी सेना की ओर से किए गए बर्बर अत्याचारों को देखते हुए कर्नल काजी सज्जाद अली ज़हीर देश छोड़कर भारत पहुंच चुके थे। कहा जाता है कि उस समय उनके जेब में महज 20 रुपए थे। एक पाकिस्तानी जासूस समझकर भारतीय सेना ने उन्हें गिरफ्तार किया, लेकिन फिर जब उन्होंने अपनी वास्तविकता बताई तो भारतीय सैनिकों ने उन पर विश्वास किया और अपने साथ लिया। 1971 में भारत पाक युद्ध में ज़हीर ने पाकिस्तान की योजनाओं, दस्तावेजों, नक्शों के माध्यम से भारतीय सेना की मदद की और भारत इस युद्ध में विजयी हुआ। उनके पाकिस्तान से भारत आने के बाद पाकिस्तानी सेना ने उनके मौत के ऊपर वारंट जारी किया था, जो अभी तक है। साफ शब्दों में कहें तो वह पाकिस्तान के लिए अभी भी मोस्ट वांटेड है। बांग्लादेशी नागरिक कर्नल काजी सज्जाद अली ज़हीर को साल 2021 के पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। कर्नल काजी सज्जाद अली ज़हीर को सन 1971 के युद्ध नायक के तौर पर जाना जाता है। लेफ्टिनेंट कर्नल सेवानिवृत्त जहीर इकहत्तर साल के हो गए हैं। प्यारे मित्रों, हम यहाँ यह नहीं कह रहे हैं कि अगर कर्नल जहीर भारत के लिए विभीषण का रोल नहीं किया होता तो हम युद्ध ना जीते होते, परंतु आज हम उनके सराहनीय कार्यों के लिए सलाम करते हैं। अगर यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो हम चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और हाँ, हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर साझा करें। तब तक मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। दीजिए इजाज़त।